Roti एक ऐसी चीज़ है जो हमारे लिए स्टेपल फूड है। हम तीन टाइम roti खाते हैं, सुबह नाश्ते में भी roti, दिन के वक्त भी roti, रात के वक्त भी roti. ये एक असेंशियल चीज़ समझी जाती है, स्पेशली जनूबी एशिया में, इंडिया, पाकिस्तान, ये जो हमारे मुल्क हैं वहाँ पे roti को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। Roti एक स्टेपल फूड है। ऐसा नहीं है कि roti के बगैर हम ज़िंदा नहीं रह सकते। अगर roti नहीं होगी तो हम ज़िंदा नहीं रहेंगे, हमारे अंदर कुछ डेफिशिएंसीज हो जाएंगी, ऐसे नहीं है। वो चीज़ें जो हमें roti से हासिल होती हैं वो हम बाकी खुराक से भी हासिल कर सकते हैं। प्रॉब्लम ये है कि roti का अल्टरनेटिव हमारे पास एज सच मौजूद नहीं है, क्योंकि हमारा एक टेस्ट डेवलप हो चुका हुआ है और फिर हमें कोई ऐसी चीज़ मिलती नहीं है जो इतनी सस्ती हो जितनी कि roti या आटा सस्ता है। तो इसलिए ये एक बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान में। मुझे तो लगता है कि जो नंबर वन कॉज है जिसकी वजह से पाकिस्तान सबसे ऊपर चला गया, आपको पता रीसेंट जो स्टडीज़ हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा केसेस हैं diabetes के। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा केसेस diabetes के, sugar के मरीज़ पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। और उसकी एक बड़ी वजह यह भी है हमारी खुराक इस तरह की है। Roti हमने तीन टाइम चार टाइम खाना होती है और roti sugar के मरीज़ों के लिए एक समझे एक किस्म का जहर है। उसकी वजह यह है कि इसका ग्लाइसीमिक इंडेक्स बहुत ज़्यादा होता है। ग्लाइसीमिक इंडेक्स क्या होता है, जब भी आप खाना खाते हैं तो आपकी sugar अगर एकदम से बढ़ जाती है तो हम कहते हैं इस खुराक का ग्लाइसीमिक इंडेक्स ज़्यादा है। अब sugar के मरीज़ों के लिए ग्लाइसेमिक इंडेक्स पचपन हो जिस भी खुराक का, या पचपन से नीचे हो, वो समझी जाती है कि it's good, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैक्सिमम जो नंबर है ग्लाइसेमिक इंडेक्स का वो सौ होता है, ठीक है। सौ से ज़ीरो से लेके सौ तक हम कंपेयर करते हैं। जिस भी खुराक का पचपन से ज़्यादा है ग्लाइसेमिक इंडेक्स, हम कहते हैं ये ठीक नहीं sugar के मरीज़ों के लिए, और जिसका पचपन से कम होता है हम कहते हैं कि ये ठीक है, बर्दाश्त के काबिल है चीज़, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और roti का ये जो वीट होती है, आटा, इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 85 होता है, पचासी, जो कि बहुत ज़्यादा है। और जब भी आप खाएंगे उसने sugar ज़्यादा करनी ही करनी है। और यही वजह है हमारी sugar भी कंट्रोल नहीं होती इतनी अच्छी और sugar के मसाइल भी बढ़ते जा रहे होते हैं। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि आप जो आटा इस्तेमाल करते हैं उसकी बजाय कुछ और ऐसा क्या इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे आपकी sugar भी कंट्रोल हो जाए और आप अगर sugar की remission चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं अपने जिस्म से, तो भी आपको हेल्प मिले। तो सबसे पहला जो ऑप्शन आपके पास मौजूद है वो ये है कि आप आटे से जान छुड़ाएं। किसी किस्म का भी आटा, आटा आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है। जितने भी ग्रेन्स होते हैं, गंदम हो गई, ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, हर तरह का जो आटा होता है वो इतना फ़ायदेमंद नहीं होता आपके लिए। तो roti जो है वो किसी भी किस्म की वो आपके लिए सेहत बख्श नहीं है अगर आपको sugar का मसला है और आप अपनी sugar से जान छुड़ाना चाहते हैं। तो पहला तो ऑप्शन ये है कि इसको निकाल ही दें अपनी खुराक से और इसके अल्टरनेटिव ढूंढें, ऐसी चीज़ जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम हो और वो sugar को ज़्यादा ना करे। अगर आप roti किसी वजह से नहीं छोड़ सकते, गंदम नहीं छोड़ सकते, आपने आटा इस्तेमाल करना ही है, तो मेक श्योर करें कि वो चक्की का आटा है पहले नंबर पे, और दूसरे नंबर पे वो चक्की का आटा खमीरा होना चाहिए, मतलब उसको कुछ दिन के लिए अगर रखें आप, खमीरा उसको कर दें, चाहे आप ख़ुद से यीस्ट एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है, जैसे ये दही को जमाने में भी जो इस्तेमाल किया जाता है या और भी बहुत सारी फर्मेंटेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नेचुरली भी होता है वो ख़ुद ब खुद जो है वो आटा अगर आप कुछ दिन के लिए रखें, एक दो दिन के लिए, तो वो ख़ुद ब खुद खमीरा भी हो जाता है। तो खमीरी roti आप इस्तेमाल करें और चक्की के आटे का। और फिर दूसरे नंबर पे आटा चक्की का, खमीरा, और उसको जब भी आपने खाना है तो मेक श्योर करें कि आप उसके साथ सलाद ज़रूर खाएं। जब आप सलाद उसके साथ ऐड करेंगे, सब्ज़ी ऐड करेंगे, सलाद ऐड करेंगे, तो आटे का जो इफ़ेक्ट होगा, मतलब sugar आपकी एकदम से उसने जो बढ़ानी है वो इतनी जल्दी नहीं बढ़ाएगा, क्योंकि जो सलाद होता है वो आपकी sugar को इंक्रीज़ नहीं होने देता। तो सलाद का मेजर पोर्शन अपनी खुराक के अंदर रखें। जब भी आप खाना खाएं तो आधी roti खाएं और साथ में सलाद काफ़ी ज़्यादा हो आपके पास। सलाद किसी भी किस्म का हो सकता है, ऐसा नहीं है कि आपने कोई स्पेसिफिक बस खीरा ही इस्तेमाल करना है उसी को आप सलाद कह सकते हैं। आप प्याज इस्तेमाल करें, आप पालक इस्तेमाल कर सकते हैं, कच्ची पालक भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जो बड़े पत्ते होते हैं वो थोड़ा मुश्किल होते हैं उनको हज़म करना, तो छोटे जो पत्ते होते हैं उनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर पालक को आप काट के आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सलाद का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है sugar के मरीज़ों के लिए। Roti कम से कम कर दें और सलाद का इस्तेमाल ज़्यादा कर दें। अच्छा, इसके बाद एक और ऑप्शन भी होता है, एक वीट की एक किस्म होती है जिसको बलगोर वीट कहते हैं। बलगोर वीट रिफाइन नहीं एज सच हुई होती, उसमें फ़ाइबर्स की अच्छी मिकदार मौजूद होती है और उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा नहीं होता। मेरा ख्याल है 48 के करीब होता है, 50 48, जो कि आपके लिए ठीक है, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो बलगोर वीट है इसको आप चावलों के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब चावल तो sugar के मरीज़ों के लिए ठीक नहीं है, उनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है, आपको चावल इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। हाँ, अगर आपको चावलों वाला टेस्ट चाहिए, उस तरह का टेक्सचर चाहिए, तो आप बलगोर वीट को चावलों की जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, अब एक दो और आटे की किस्में हैं जिनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है। एक होता है कोकोनट आटा। कोकोनट आटा जो है वो ग्लाइसेमिक इंडेक्स उसका ज़्यादा नहीं होता, तो वो भी sugar के मरीज़ों के लिए ठीक है। आलमंड जो बादामों का आटा होता है वो भी अच्छा होता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है ये बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, और फिर इनका टेस्ट भी उस तरह का नहीं होता जिस तरह के गंदम के आटे का टेस्ट होता है। अच्छा, फिर एक और ऑप्शन आपके पास मौजूद है, वो है मल्टी ग्रेन आटा। ये ऑप्शंस लीस्ट पे हैं, बाद में आते हैं। पहले जो मैंने आपको बता दिया कि आटे को बिल्कुल ख़त्म कर दें, इस्तेमाल करना भी है तो चक्की का आटा इस्तेमाल करें और वो खमीरा आटा होना चाहिए। Roti की मिकदार कम करें, आधी roti इस्तेमाल करें, सलाद बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें, सालन के साथ मेक श्योर करें कि उसको खाली roti नहीं आप खा रहे, साथ में सलाद बहुत ज़्यादा खा रहे हैं और सालन में सब्जियां होनी चाहिए, तो इससे आपकी sugar control हो जाएगी। अगर आप इवन sugar को ख़त्म करना चाह रहे हैं तो भी हेल्प मिलेगी आपको।
फिर एंड पे एक ऑप्शन है मल्टीग्रेन आटा। मल्टीग्रेन का मतलब ये है कि सिर्फ उसमें गंदम ना हो, उसके अंदर आप जौ या जई जो होती है, ओट्स जिनको कहते हैं, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उनसे भी sugar की जो मिकदार होती है, मतलब जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, वो आटे का कम हो जाता है। तो मल्टीग्रेन आटा भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो का जो टेक होम मैसेज है वो ये कि अपनी ज़िंदगी से आटे को ख़त्म करो, आटे को निकालो अपनी ज़िंदगी से, किसी तरह से भी निकालो, और आटे की जगह पे ऐसी चीज़ें लेके आओ जिनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स अच्छा है। अंडे आप लेके आ सकते हो, अंडों से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। हाँ, कुछ लोगों को जर्दी का मसला होता है कि जर्दी हमें पसंद नहीं है, तो जर्दी चलें, एक अंडे की जर्दी आप खा लें और बाकी अंडे जो हैं उनका सिर्फ वो जो वाइट पोर्शन होता है वो आप इस्तेमाल करें। दो तीन अंडे, चार अंडे भी आप खा सकते हैं अगर सिर्फ वाइट खा रहे हैं और योक जो है, मतलब जो जर्दी है, वो सिर्फ एक अंडे की खा रहे हैं, तो आपको ये नुकसान नहीं पहुँचाएगी। चाहे आपको blood pressure का मसला है, कोलेस्ट्रॉल का मसला है, तो ये ना कोलेस्ट्रॉल को इस, उस तरह से ज़्यादा करती है और ना ही blood pressure कॉज करती है जर्दी अंडे की। उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हम आप तक पहुँचाते रहें। शुक्रिया।